अगर आपको ये लगता है कि biology एक बहुत ही थियोरेटिकल सब्जेक्ट है और इसमें कोई स्कोप नहीं है, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं और मैं आपके इस मिथ को बस्ट करने आया हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आप कहाँ जाना चाह रहे हैं और जहाँ आप जाना चाह रहे हैं उसके लिए जो स्किल सेट्स रिक्वायर्ड हैं वो क्या आपके पास हैं या नहीं है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर आपने biology चूज़ की है तो MBBS करना ही सिर्फ एकमात्र ऑप्शन नहीं है। और इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि MBBS के अलावा biology कितनी बड़ी फील्ड है और इसमें कितने सारे करियर ऑप्शंस हैं। इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो के बीच में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी फील्ड जिसको हम मदर ऑफ साइंस बोलते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है आकाश, नाइजर एल्यूमनस, और मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा career options in biology. मुझे पता है कि आप उसकी आंखों की गहराइयों में जा चुके हैं, लेकिन अब देखते हैं इस फील्ड की गहराई को और इस फील्ड में कितने करियर ऑप्शंस हैं उसको हम देखते हैं डिटेल में। तो पहला ऑप्शन वही है जो आप सबको पता है, क्योंकि सोसाइटी में हमको यही बताया जाता है कि जो भी बच्चा 12th में बायो लिया है वो 12th के बाद NEET का एग्ज़ाम भर दे, है ना। और NEET के एग्ज़ाम से क्या बनते हैं भाई? डॉक्टर बनते हैं, MBBS की डिग्री लेते हैं। लेकिन आप इस नंबर पे ध्यान दीजिए, हर साल 24 लाख से भी ज़्यादा बच्चे NEET का फॉर्म भरते हैं, जिसमें से 99% से भी ज़्यादा बच्चे इस एग्ज़ाम को क्लियर करने में फेल हो जाते हैं। इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि आपको अपना दिमाग खुला रखना चाहिए और बाकी सभी फील्ड्स को भी एक्सप्लोर करते रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे इतना ज़्यादा कंपटीशन भी नहीं है और कंपैरेटिवली बहुत अच्छी जॉब्स वहाँ पे लोगों की लग जाती हैं। आपको ये तो पता होगा कि इंसानों के डॉक्टर कैसे बनते हैं, लेकिन क्या आपको ये पता है कि जानवरों के डॉक्टर कैसे बनते हैं? मैं बताता हूँ आपको। अगर आपको वेटनरी डॉक्टर बनना है तो आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ता है जिसका नाम होता है ICAR। इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आपका एडमिशन एक BSMS course में होता है, जिसके बाद आप वेटनरी डॉक्टर बन सकते हैं, आप बोवाइन ऑफिसर बन सकते हैं, आप लाइफ स्टॉक ऑफिसर बन सकते हैं, जो कि सारी की सारी ग्रुप ए गैजेटेड जॉब है जिसमें आपको लेवल 10 का पे मिलता है। आप अगर अपनी सैलरी को कंपेयर करेंगे एक MBBS doctor के साथ तो आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप कंपटीशन चेक करते हैं तो वहाँ कंपटीशन 24 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट का था, लेकिन यहाँ कंपटीशन सिर्फ 1 से 2 लाख स्टूडेंट्स का है। तो ये कंपैरेटिवली एक बहुत ही ल्यूक्रेटिव जॉब है विद लेस कंपटीशन। भारत एक कृषि प्रधान देश है, लेकिन 12th में बायो लेते वक्त क्या आपने ये सोचा था कि आप एग्रीकल्चरल फील्ड में भी कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं? मैं बताता हूँ।
जैसे आप वेटनरी साइंसेज में एडमिशन लेते हैं, उसी तरह से सेम एग्जाम के थ्रू आप एग्रीकल्चरल साइंस भी परस्यू कर सकते हैं। ICAR exam के थ्रू आप एग्रीकल्चरल साइंस में BSMS course pursue कर सकते हैं, जिसके बाद आपकी बहुत अच्छी जॉब्स भी लग सकती हैं। जैसे आप एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट बन सकते हैं, एग्रीकल्चरल ऑफिसर बन सकते हैं, आप लाइव स्टॉक ऑफिसर बन सकते हैं, आप और भी बहुत सारे ऑफिसर की पोस्टें निकलती हैं उसमें जॉब्स कर सकते हैं, जिनकी पे भी बहुत अच्छी होती है। लेवल 10 ऑफिसर लेवल की पोस्ट यहाँ पे निकलती हैं। तो इसके बाद मैं आपको एक ऐसी इंडस्ट्री के बारे में बताना चाहता हूँ जिसको अक्सर लोग अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, और वो है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री। आपने कोरोना के टाइम पे तो देखा ही होगा दवाइयों की कितनी मारामारी थी, और उस टाइम पे जो मेन बेनिफिट कमाने वाले लोग हैं वो थे फार्मासिस्ट। ठीक है, अब अगर आपको फार्मासिस्ट बनना है तो आपको बी फार्मा या डी फार्मा जैसे कोर्सेज करने पड़ेंगे, जिसके लिए हर एक स्टेट एक अलग से एग्जाम कंडक्ट करना पड़ता है, जो कि यहाँ पे लिस्टेड है। यहाँ पे कंपटीशन कंपैरेटिवली मॉडरेट है, लेकिन अगर आप एक फार्मेसी सेटअप कर लेते हैं तो आपका बिजनेस बहुत चलेगा, क्योंकि इंडिया में मेडिसिन की अभी तो ज़रूरत है ही, साथ में फ्यूचर में भी इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इंडिया में मेडिकल फैसिलिटीज़ अभी डेवलपिंग स्टेज में है, जिसको डेवलप करने में अभी टाइम लगेगा। तो इंडिया का फ्यूचर is medicine. तो अब बात करते हैं एक ऐसी फील्ड की जिसमें लड़कियों के लिए काफ़ी स्कोप है, और वो फील्ड है नर्सिंग। हमें पता है कि लड़कियां मेडिकल फील्ड में बहुत टाइम से कंट्रीब्यूट करती हुई आई हैं, जैसे मदर टेरेसा का नाम तो आपने सुना ही होगा। वहीं से निकल के आती है एक फील्ड जिसका नाम है नर्सिंग, और नर्सिंग को भी लोग अक्सर अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। इसमें एक स्पेसिफिक पोस्ट का मैं नाम बताऊंगा जो कि होता है मिलिट्री नर्सिंग सर्विस। ये एक ऐसी जॉब है जिसमें आप सीधा मिलिट्री में ऑफिसर लेवल पे पोस्ट हो जाते हो और आपकी पे भी उसी लेवल की होती है। इस सर्विस में जाने के लिए आपको 12th के बाद एक नर्सिंग एग्जाम देना पड़ता है जिसका नाम होता है GNM MNS nursing exam, जिसके बाद आपको एक 4 साल का नर्सिंग कोर्स करना पड़ता है और आप डायरेक्टली रिक्रूट होते हैं मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज के लिए, जो कि एक काफ़ी अच्छी जॉब मानी जाती है। अगर आप मिलिट्री नर्सिंग में नहीं जाना चाहते हैं तो आप एम्स नर्सिंग भी कर सकते हैं और उसके बाद गवर्नमेंट या प्राइवेट वैकेंसीज को फिल करके नर्सिंग जॉब्स में अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपने ये मन बना ही लिया है कि आपको रिसर्च करना है तो देखते हैं कि आफ्टर 12th class आप किस तरह से इस फील्ड को परस्यू कर सकते हैं। तो मान लीजिए आपने 12th class complete की है, उसके बाद आप रिसर्च में जाना चाह रहे हैं, तो कैसे जाएंगे? आप इन सारे एग्जाम्स के थ्रू इंडिया के टॉप नॉच रिसर्च कॉलेजेस में जा सकते हैं। जैसे कि आप आइजर एप्टीट्यूड टेस्ट दे सकते हैं, जिसके थ्रू आप IISc Bangalore में BS degree के लिए जा सकते हैं। आप इंटीग्रेटेड BSMS course IISERs में कर सकते हैं, जहां पे कंपटीशन भी उतना ज्यादा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यहाँ पे कंपटीशन नहीं है, लेकिन यहाँ पे कंपटीशन अभी तक मॉडरेट है। आप नेक्स्ट एग्जाम दे सकते हैं, जिसके थ्रू आप एक इंटीग्रेटेड MSc course में एडमिशन ले सकते हैं और इस एग्जाम के थ्रू जो कॉलेज आते हैं जैसे नाइजर और CEBS, उसमें इंटीग्रेटेड MSc course pursue कर सकते हैं। अगर आपका इन दोनों एग्जाम्स के थ्रू एडमिशन नहीं होता है तो आपके पास और भी ऑप्शंस है, जैसे कि आप UPST exam दे सकते हैं, जिसके थ्रू आप IACS जैसे कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं, जहां पे पर ईयर सिर्फ 2 से 3 हजार बच्चे ही फॉर्म फिल करते हैं। मान लीजिए आपका इसमें भी एडमिशन नहीं होता है तो आप CUET UG exam देकर इंडिया के नेशनल लेवल कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं, जैसे कि BHU, जैसे AMU, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी के बहुत सारे कॉलेजेस। अब बात करते हैं कि what after 12th, कि आपने 12th में दिए ये एग्जाम्स, let us से आपका हो गया, लेकिन what if नहीं हुआ? अगर नहीं हुआ तो आप BSc के बाद भी इन कॉलेजेस में जा सकते हैं। क्या पाथ है? पाथ है IIT JAM exam. IIT JAM exam के थ्रू आप IITs में MSc कर सकते हैं या फिर MSc PhD integrated courses भी कर सकते हैं। IITs नहीं तो NITs, या फिर आप आइजर नाइजर में भी इन एग्जाम्स के थ्रू MSc या MSc PhD dual degree pursue कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपने BSc के बाद ये मन बना लिया कि आगे आपको अकेडमिया में नहीं जाना है, आपको जॉब करनी है, तो फिर आपके लिए और भी पाथ खुले हुए हैं, जैसे कि आप बायोटेक इंडस्ट्री में जा सकते हैं, आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जा सकते हैं, या फिर आप रिसर्च असिस्टेंट की तरह भी वर्क कर सकते हैं। यहाँ पे इनिशियल पे डिसेंट होती है, लेकिन जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है वैसे वैसे आपकी पे भी बढ़ती चली जाती है। अब देखते हैं आगे क्या। अगर आपने BSc कर ली, MSc कर ली, तो अब क्या? अब अगर आपको रिसर्च में इंटरेस्ट है तो आप PhD कर सकते हैं, और PhD के लिए दो पाथवेज हैं, या तो PhD India में कीजिए या तो PhD कीजिए अब्रॉड में। अगर आपको इंडिया में PhD करनी है तो आप गेट और CSIR net जैसे एग्जाम देकर इंडिया में रिसर्च लैब्स या रेप्यूटेड कॉलेजेस में PhD pursue कर सकते हैं, जैसे कि IITs, NITs, IISERs, NISERs, JNCSR, IISc Bangalore. ये सभी कॉलेजेस एक प्रीमियम कॉलेज की कैटेगरी में आते हैं और ये NIRF ranking में भी बहुत अच्छी रैंकिंग्स में आते हैं। तो यहां से अगर आप PhD करते हैं तो आपका लेवल ही अलग होगा।
या फिर मान लीजिए आप अब्रॉड जाना चाहते हैं पीएचडी के लिए, तो आपको टॉयफल, जीआरई, आइल्ट्स जैसे एग्जाम देने पड़ेंगे, जिसके बाद आपके इंटरव्यूज होंगे और अगर आपके इंटरव्यूज अच्छे जाते हैं तो आप फॉरेन में भी फंडेड पीएचडीज के लिए एलिजिबल रहेंगे। बात करते हैं आगे कि अगर मान लीजिए आपने एमएससी की और आपको पीएचडी में नहीं जाना है, आपको जॉब करनी है, तो क्या कर सकते हैं आप लोग? तो भी आपके लिए वास्ट फील्ड ओपन है। ये देखिए, इतने सारे करियर ऑप्शंस आपके पास ओपन है आफ्टर एमएससी। बस फर्क इतना ही है कि लोगों को पता नहीं होता है कि उनको करना क्या है। अगर उनको सच में जॉब चाहिए तो वो ढूंढ सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में जॉब ले सकते हैं, जैसे आप फूड सिक्योरिटी में जा सकते हैं, आप भाभा एटॉमिक रिसर्च जैसे बड़े इंस्टीट्यूशन में साइंटिफिक ऑफिसर बन सकते हैं, आप आईसीएआर में साइंटिस्ट या साइंटिफिक ऑफिसर बन सकते हैं, आप पेटेंट ऑफिसर बन सकते हैं, आप एमएससी के बाद भी एलिजिबल होते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज के लिए after clearing CSIR NET exam. आप फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री में जा सकते हैं और अगर आपको पढ़ाना पसंद है तो आप प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी जा सकते हैं। इसके अलावा आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में भी जा सकते हैं और आप गवर्नमेंट पीजीटी टीचिंग्स में भी परस्यू कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इन्हीं सब चीज़ों को एक एक करके। तो मान लीजिए आपने पीएचडी में एडमिशन ले लिया है, तो शुरुआती 2 साल आपको जूनियर रिसर्च फेलो की तरह काम करना पड़ता है, जिसमें आपकी पे 37,000 रहती है। इसके साथ साथ आपको रहने का खर्चा नहीं देना पड़ता है क्योंकि आपको फ्लैट फ्री मिलता है। 2 साल बाद आपकी प्रमोशन एसआरएफ पोस्ट पर हो जाती है, जिसकी पे 42,000 होती है। और अगर आप पीएमआरएफ के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तो आपकी पे 70,000 टू 80,000 हो जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी पे है। अब मान लीजिए आपने पीएचडी कंप्लीट कर ली है और आपका मन है कि आप और भी स्पेसिफिक रिसर्च करें, तो आप पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी पे इंडिया में काफ़ी अच्छी है, 50 टू 70,000 जाती है। लेकिन अगर आप अब्रॉड जैसे यूएस जैसी कंट्री से अगर आप पोस्ट डॉक करते हैं तो आपकी पे बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, लगभग 3 लाख तक आपकी पे हो सकती है पर मंथ। पोस्ट डॉक करने के बाद आप बहुत सारी वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। एलिजिबल आप पहले भी थे, लेकिन अब आपका chance of getting that job की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जैसे कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर आराम से बन सकते हैं, वो भी किसी लोकल कॉलेज में नहीं, एक बहुत रेप्यूटेड कॉलेज में, जैसे आईआईटीज हो गए, आइजर्स हो गए, नाइजर हो गए, आईएससी बैंगलोर हो गया। इन सभी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स में आप असिस्टेंट प्रोफेसर के साथ अपनी प्रोफेसरशिप शुरू कर सकते हैं, जो कि प्रमोट होके एसोसिएट प्रोफेसर और फिर प्रोफेसर लेवल पे चली जाती है, जिनकी पे एक्सपोनेंशियली इंक्रीज करती रहती है। जैसे आप यहाँ पे देख ही रहे होंगे कि असिस्टेंट प्रोफेसर की पे अराउंड 1 लाख से ऊपर ही स्टार्ट होती है, जो कि बढ़ते बढ़ते 1.5 लाख फिर 2 लाख तक भी पहुंच जाती है। अगर मान लीजिए उस टाइम पर प्रोफेसरशिप की जॉब ओपनिंग्स नहीं है तो आप प्रोजेक्ट एसोसिएट या लैब टेक्नीशियंस की तरह भी काम कर सकते हैं। उसके बाद जब ये ओपनिंग्स निकलेगी तो आप यहाँ पे प्रमोट हो सकते हैं या अप्लाई कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपको असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं बनना है, या मान लीजिए आपको टीचिंग पसंद नहीं है, तो आप क्या कर सकते हैं? तो आप दूसरी गवर्नमेंट लैब्स में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप BARC में अप्लाई कर सकते हैं और आप बहुत सारी अलग अलग PSUs में अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे साइंटिफिक ऑफिसर्स या साइंटिस्ट की वैकेंसीज निकलती रहती हैं। आप फूड सिक्योरिटी ऑफिसर बन सकते हैं, आप पेटेंट ऑफिसर बन सकते हैं, जिनकी पे भी उसी तरह से शुरू होती है जिस तरह से असिस्टेंट प्रोफेसर की पे शुरू होती है, जो कि अराउंड 1 लाख से शुरू होती है। ये यहाँ पे जो सैलरी लिखी है, this is just a basic pay। इस पे बहुत सारे अलाउंसेज ऐड होते हैं, TA DA add होते हैं, जिसके बाद ये पे बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, अराउंड 90,000 टू 1 लाख तक हो जाती है। अगर आपको सच में ग्रोथ चाहिए अपनी लाइफ में तो आपके लिए सबसे बेस्ट है प्राइवेट इंडस्ट्रीज, क्योंकि अगर जो स्किल्स आपके पास हैं उसकी नीड किसी प्राइवेट इंडस्ट्री को है तो वो आपको मुंह मांगी कीमत दे सकते हैं। बस आपको अपने आप को जस्टिफाई करना आना चाहिए। तो यहाँ पे तो कोई भी बार नहीं है आपकी सैलरी का, पर आपके पास बस एक स्पेसिफिक स्किल सेट होनी चाहिए जो कि इनको रिक्वायरमेंट है। जैसे आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में जा सकते हैं, आप बायोटेक में जा सकते हैं, आप बायोइन्फॉर्मेटिक्स में जा सकते हैं। अब आइए देखते हैं आगे कि अगर आपको टीचिंग में इंटरेस्ट है, आपको पसंद है जो आपको आता है वो दूसरों को बताना, तो आप टीचिंग इंडस्ट्री में जा सकते हैं। टीचिंग इंडस्ट्री में दो पार्ट्स फर्दर आ जाते हैं। या तो आप गवर्नमेंट टीचिंग में चले जाइए, जहां पे आप PGT teachers बन सकते हैं आफ्टर डूइंग your BEd, जिनकी पे भी 70,000 to 80,000 से स्टार्ट होती है। या फिर आप कोचिंग इंडस्ट्रीज में जा सकते हैं। कोचिंग इंडस्ट्री का फायदा यह है कि यह आपको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी देती है। जहां भी प्राइवेट सेक्टर आता है वहां पे आपके लिए एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज खुल जाती है। वहां पे आप पे डिपेंड करता है कि आपकी स्किल कितनी अच्छी है। तो आप हो सकता है 1 लाख से स्टार्ट करें, पर अगले ही साल आप 2 लाख पे भी जा सकते हैं। There is no bar, no limit in pay। अगर आपको रिसर्च में सच में इंटरेस्ट है और आप 12th class में हैं और आप चाहते हैं प्रिपेयर करना for such exams like NEST, IAT, UPST and many other exams, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम इन्हीं एग्जाम्स के लिए लोगों को प्रिपेयर कराते हैं, लोगों को गाइड करते हैं। हमने कई सारे सिलेक्शंस दिए हैं इन एग्जाम में, as you are able to see कि कितने सारे बच्चे हमसे जुड़े थे और उन्होंने कितना अच्छा रिजल्ट लाके हमको दिया है। IIT के साथ साथ हमने और भी एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कराया है, जैसे कि नेस्ट। यहाँ भी हमको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं।
ये सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं पर्सनली जानता हूं। अब अगर आपको हमसे जुड़ना है तो आप हमारे कोर्सेज परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएंगी, आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, आपको क्रैश कोर्स मिल जाएगा और आपको ऐसी बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक्सपोनेंशियली बूस्ट कर सकती हैं। तो कोर्सेज के साथ साथ हम लोग आपको स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स की बुक्स भी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी सॉफ्ट कॉपी आपको कोर्सेज के साथ फ्री मिलती है। तो आप भी ऐसे ही पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और बढ़िया से कॉलेज में जाइए। See you at your dream institute.